और वहीं देखिए, Jagdalpur Raipur के बीच indigo Flight बंद है। 28 October से फ्लाइट बंद करने का ऐलान किया गया है। एयरलाइन ने कम यात्रियों का हवाला दिया। फ्लाइट बंद होने से यात्रियों को तगड़ा झटका लगा है। बस्तर से Raipur हवाई आवाजाही अब बंद होगी। तो Jagdalpur Raipur के बीच indigo Flight बंद हो गई है और 28 October से फ्लाइट को बंद करने का ऐलान किया गया है। एयरलाइन की ओर से यह हवाला दिया गया है कि कम यात्री हैं, जिसकी वजह से फ्लाइट को बंद करना पड़ रहा है। फ्लाइट बंद होने से यात्रियों को झटका लगा है। बस्तर से Raipur आवाजाही अब बंद होगी, हवाई आवाजाही।
ने अपनी फ्लाइट 28 तारीख से हमेशा के लिए बंद कर दी गई है। इससे पहले एयरलाइंस एयर इस रूट पे चलती थी, उसने भी अपने पैसेंजर ना मिलने का हवाला देते हुए फ्लाइट बंद की थी कि फ्लाइट को बंद करना समझ से परे है। ये एक बस्तर से एकमात्र Raipur को जोड़ने वाली फ्लाइट थी, जो हमें आधे घंटे में Raipur तक का सफ़र तय करने से बहुत सारा हमारा समय सब चीज़ बचता था। इस तरह फ्लाइट बंद हो जाने से हमें बहुत दिक्कत का सामना करना पड़ेगा, छः घंटा का सफ़र करना पड़ेगा और केशकाल घाट की स्थिति आप।
टाइम को चेंज करने के लिए डीजीसीए में अप्लाई कर रहे हैं सो that हमारा विजिबिलिटी क्लियर हो गई तो जिस टाइमिंग में वो चल रहा है वो उस टाइमिंग उनका वाइबल नहीं है करके। तो डीजीसीए से उन्होंने अप्लाई करेंगे तो उसका टाइमिंग चेंज होगा तो उस बेसिस में इंडिगो का फ्लाइट चालू होगा। पैरेलली हम अलायंस एयर से भी बात किया है, वो लोग भी डीजीसीए में अपना एप्लीकेशन दिए हैं कि टाइमिंग को चेंज करने के लिए। सो होगा तो फिर Raipur का फ्लाइट दोबारा स्टार्ट होगा। बाकी Raipur के अलावा तो बाकी फ्लाइट्स अभी बंद नहीं है, ये भी जल्दी।
और चलिए अधिक जानकारी के साथ हमारे सहयोगी अनूप अवस्थी लाइव जुड़ गए हैं। अनूप, Jagdalpur Raipur के बीच जो indigo Flight चलती थी अब उसे बंद कर दिया गया है और 28 October से हालांकि फ्लाइट बंद करने का ऐलान किया गया है। कितना तगड़ा झटका इसे माना जाए लोगों के लिए जो कि हवाई सफर करते थे?
बिल्कुल सोनाली, बस्तर के जो हवाई यात्री हैं वो काफी ज्यादा इस डिसीजन से परेशान है, क्योंकि आज ही विंटर सीजन लागू हो रहा है 27 October से और ये इस वैकल्पिक कोई व्यवस्था यहाँ पर नहीं की गई। इंडिगो ही एक एकमात्र ऐसी फ्लाइट थी जो Jagdalpur और Raipur के बीच यहाँ पर फ्लाइट सेवा दे रही थी। ऐसे में Jagdalpur के लोग काफी ज्यादा परेशान हैं। उनकी ये मांग है कि सिर्फ इंडिगो ही नहीं, इसके अलावा एयर अलायंस से भी मांग की जा रही है कि यहाँ पर फ्लाइट की सुविधाएं दी जाएं। चूंकि यात्रियों का भी ये कहना है कि जो तर्क इंडिगो के द्वारा दिए जा रहे हैं कि काफी कम यात्री रहते हैं, लेकिन यात्रियों का कहना है कि जब भी वो लोग सफर करते हैं तब वहां पर भारी संख्या में यात्री होते हैं। ऐसे में जो तर्क इंडिगो दे रहा है वो नाकाफी है। और साथ ही साथ जो प्रशासनिक अधिकारी है उनका भी यही कहना है कि दोनों ही जो एयरलाइंस है उनसे बात की जा रही है, जल्द से जल्द इस जो रूट पर फ्लाइट की सेवा शुरू की जा सके ताकि।
हम्म। बिल्कुल अनूप, देखना होगा क्या कुछ वैकल्पिक व्यवस्थाएं की जाती है। आप नजर बनाकर रखिएगा। बहुत।